नमस्ते दोस्तों, मैं हूं सागर और मैं स्वागत करता हूं आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है आत्मनिर्भरभारत। दोस्तों, बतख पालन की ये सीरीज हम शुरू किए हैं आपके डिमांड पे और दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि मैं अपने डक्स के एग्स की मार्केटिंग कहां पे करता हूं और कैसे करता हूं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये मार्केटिंग का मेरा दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में हमने जाना था कि हमारे जो डक्स के एग्स हैं, हमारे जो battak ke ande हैं, उसमें क्या खासियत है, क्या फ़ायदे हैं, क्या बेनिफिट्स हैं। तो दोस्तों, पहले वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उस वीडियो को पूरा देख लें, क्योंकि अगर आप किसी प्रोडक्ट का जो जिसको आपको बेचना है उसके बारे में आप जानते ही नहीं है तो उसको आप बेचेंगे कैसे। इसके बाद आज का जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये मैं आपको जो दिखा रहा हूँ कि मैं अपने डक्स के एग को बेचने ले जा रहा हूँ। तो दोस्तों, ये काम आपको जो करना है बड़ी ही सावधानी से करना है, क्योंकि मतलब, अ, मैंने पहले भी कहा है कि अगर कोई प्रोडक्ट को अगर आपको आपके पास कोई ख़रीदने आता है तो उसका वैल्यू आप लगाते हैं, उसका कीमत आपका रहता है, जो आप बोलते हैं कस्टमर वो देता है। लेकिन अगर आप अपना ही प्रोडक्ट को, उसी प्रोडक्ट को किसी और के पास बेचने ले जाते हैं तो उसमें आपका रेट नहीं होता है, फिर उसका रेट होता है, वो अपने से रेट बताता है और आपको उस रेट पे देना पड़ता है। लेकिन दोस्तों, यहीं पे आपको सावधानी रखनी है और चालाकी करनी है, क्योंकि आजकल के जो भी होलसेलर हैं, जो अंडे के थोक विक्रेता है, बहुत तेज़ चैनल है, बहुत उन लोग से आपको एक कदम आगे रहना है। इसके लिए ही मैं बोलता हूँ कि हर फार्मर को मार्केटिंग सीखना ज़रूरी है। मतलब कैसे मार्केटिंग सीखें? मार्केटिंग आपको करना है, ट्रैफिक जाम करना है, अपने सामान का इतना डिमांड बढ़ा लेना है कि किसी एक के भरोसे आपको नहीं रहना। हर एक सेक्टर में इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि देखिए मेरे साथ एक बार क्या हुआ, मैं एक होलसेलर के पास गया, उससे मैंने पूछा कि भैया मैं अंडा बेचता हूँ, आप डक्स के एग बेचते हैं क्या? बोला हाँ बेचते हैं, तो मेरे पास है, मेरा फार्म है, आप मेरे अंडे लेंगे? तो उसने बोला कि हाँ लेंगे, क्यों नहीं लेंगे, दे दीजिए आपके पास जितना है। हम तो बोले क्या रेट देंगे भैया? तो वो हमको बोल रहा है सात रुपये। सुनिएगा, है ना, इसके बाद का बात हम बाद में बताएंगे आपको, पहले आप ये सुनिए। लेकिन यही चीज़ देखिए, एक मैं दूसरा होलसेलर के पास गया, एक ग्राहक बन के, उसको नहीं पता था कि मैं डक्स के एग बेचता हूँ, वो रिटेल भी करता है होलसेल भी करता है। तो मैंने उसको पूछा कि भैया आप बतख के अंडे रखते हैं क्या? तो बोला हाँ रखते हैं, कितना पीस चाहिए? तो मैंने बोला दस पीस चाहिए भैया। तो बोला कि हाँ मिल जाएंगे। मैंने क्या रेट पड़ेगा भैया? तो बोला वो पंद्रह रुपये के पीस पड़ेगा। समझिए यहाँ बात को, कितना तेज चैनल है ये लोग। मतलब आप जिसको दिन रात मेहनत करके एक उत्पादन करते हैं, छः महीना पाल के अंडा तैयार करते हैं, और वो उसका कीमत इतना कॉस्टिंग आपका लगा, आपको सात रुपये लगाता है, उसके हिसाब से आप चलिएगा तो। और वही चीज़ आप उसके पास लेने जाते हैं तो उसका कीमत वो पंद्रह रुपये मांगता है, मतलब सात दूनी चौदह, एक पंद्रह, डबल से एक रुपये ज़्यादा बेनिफिट रखना चाहता है। तो कितना तेज चैनल है ये सब। मतलब आप लोगों, हम लोगों को तो कहीं पे नहीं छोड़ेगा ये लोग, मरा देगा एकदम, जान से मार लेगा रे बाप। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि मार्केटिंग सीखो भाई। अगर कोई भी, कोई भी बिजनेस आप कर रहे हो, कोई भी, तो आपको मतलब एक अपना सामान को ट्रैफिक करना है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड बढ़ाना। आप ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड कैसे बढ़ाओगे मैं बताऊंगा ना अपने वीडियो के द्वारा, क्योंकि मैंने बहुत बहुत एक्सपेरिमेंट किया हूँ अपने लाइफ में ये डक्स के एग्स को मार्केटिंग के लिए। क्योंकि आप अगर किसी प्रोडक्ट को सोचिएगा कि हमको बेचना है, इसको किसी को बोलिएगा बेचना है, तो वो तो फिर अपने हिसाब से ख़रीदेगा, लेकिन उसको अगर ख़रीदना है तो आप अपने हिसाब से बेचिएगा। तो ये कीजिए, मैं बात को समझ रहे हैं ना आप, मैं क्या बता रहा हूँ कि आपको करना क्या है, बेचना नहीं है, उसको ख़रीदना है, इसको उसको बेचना है, फिर आपको प्रॉफिट होगा। कैसे मैं बताता हूँ, देखिए आप किसी एक के संपर्क में रहिएगा, किसी एक होलसेलर के, किसी एक रिटेलर के, तो आप तो जाइएगा डूबिएगा, वो अपने हिसाब से आपको नचाएगा। इसीलिए देखिए, आपके एरिया में जितना है, ठीक है, अगर आपके पास ज़्यादा अंडे आ रहे हैं तो अपने सौ किलोमीटर के अंदर, पचास किलोमीटर के अंदर जितने दुकान हैं जो अंडा बेचते हैं, चाहे वो होलसेल में बेचे, रिटेल में बेचे, ठेला वाला बेचे, गांव में लगा के बेचे, माथा में बेचे, ज़मीन में बैठ के बेचे, सबसे बात करनी है, सबसे बात करनी है। प्लस आपके पास कोई स्रोत है बेचने के लिए, मतलब जैसे कोई छोटा दुकान, तो वहाँ पे भी रखना है आपको। चाहे मेरा जैसा क्यों नहीं आपके पास मोबाइल का काउंटर है, मैं अपने रिचार्ज काउंटर में भी अंडे रखता हूँ। क्यों नहीं रखता हूँ? क्योंकि वहाँ से मुझको अच्छा बेनिफिट मिलता है, मेरे फार्म से जो रिटेल बिकता है उसमें मुझको अच्छा बेनिफिट मिलता है। उसके बाद मैं बताता हूँ, सिंपल सा बात है, अगर हम अपने दुकान से बेचते हैं तो अंडे को तेरह रुपये में बेचते हैं, अपने फार्म से बेचते हैं तो बारह रुपये में बेचते हैं। अगर जो रोज़ उबाल के बेचता है उन लोगों ठेला वाला लोगों को बेचते हैं तो दस रुपये में बेचते हैं, और उसी को और किसी होलसेल को देना पड़ता है आज के डेट में हमको, तो उसको नौ रुपये में हम देते हैं। तो ये सब अलग-अलग रेट है हर एक जगह, तो आप सबसे नीचे वाला रेट में क्यों दीजिएगा किसी को? पहले कोशिश कीजिए जो आप सबसे हाईएस्ट में जो आप बेच पाएँ, जो अपने से खुद बेच पाएँ, उसमें बेचेंगे ना आप, तब ना आपको अच्छा प्रॉफिट आएगा। मेरे बात को आप समझिए। कहने का मतलब है कि आप सोशल मीडिया हो गया, व्हाट्सअप हो गया, फेसबुक हो गया, हर एक जगह पे अपने अंडे को प्रचार कीजिए। फिर जो डायरेक्ट कस्टमर आपके पास लेके जाएंगे उसमें आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा। उसके बाद आप ठेला वाला को दीजिएगा तो उसको दो रुपये मार्जिन आपको रख के देना पड़ेगा। होलसेलर को दीजिएगा, होलसेलर वा, वाला ठेला वाला को बेचता है तो उन लोगों को एक रुपये और कम करके देना पड़ेगा। तो आज के डेट पे यहाँ पे अभी जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ, बर्ड फ्लू के अफवाह के बाद जो रेट चल रहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी ये माल मेरा मेरे फार्म से बारह रुपये में बिक रहा है डक्स के एग्स। आपके मेरे दुकान से लगभग हम तेरह रुपये तक बेचते हैं, आराम से बिकता है। और किसी अगर हमको ठेले वाला को देते हैं तो दस रुपये में देते हैं, और वही अंडा के थोक विक्रेता को देते हैं तो नौ रुपये में देते हैं। तो दोस्तों मैं कोशिश करता हूँ कि जितना हो सके तेरह रुपये में निकालूँ, उसके बाद कोशिश करता हूँ कि बारह रुपये में निकालूँ, और उसके बाद कोशिश करता हूँ दस रुपये में निकालूँ, उसके बाद कोशिश करता हूँ कि उसको नौ रुपये में निकाल के ख़त्म करूँ। लेकिन दोस्तों आपके पास जिस हिसाब से अंडे आ रहे हैं तो आपको उस हिसाब से काम करना है। मतलब अगर आपके पास अंडे ही कम हैं तो आप क्यों दीजिएगा किसी होलसेलर को, बताइए। आप कोशिश करिए उसको तेरह चौदह पंद्रह तक बेचने का, और बेचिए, क्यों नहीं बेचिएगा, क्योंकि आप इतना मेहनत करते हैं डक फार्मिंग में, तब ना आपका अंडा तैयार होता है। इसके बाद बहुत सारे मित्र सोच रहे होंगे कि इतना कैसे करेंगे, तो इतना मैं कर रहा हूँ ना यार, तो तुम लोग क्यों नहीं करोगे, तुम लोग को भी करना है। और बात है कि जब आप कीजिएगा धीरे धीरे तो समझ में आएगा काम को। और जहाँ तक बात है कि होलसेल में इसका डिमांड नहीं है, बहुत जन बोलते हैं, लेकिन हमारे यहाँ झारखंड में बहुत ज़बरदस्त है। कल मैं गया था एक हॉल मतलब अंडा विक्रेता के पास, तो उसने बोला कि सागर जी हमको रोज़ आपका कम से कम दो हज़ार अंडा भिजवा दीजिए। हम बोले कि ठीक है भैया, मेरे पास तो दो हज़ार अंडे नहीं आता तो आपको भिजवाएंगे कैसे उतना। तो बोला कि अच्छा ठीक है, जितना होता है भिजवा दीजिए। तो हम बोले रेट, तो बोला कि नौ रुपये का रेट में आपको दे देंगे। तो दोस्तों बात ये नहीं है बेचने का, बिकता है। और इसके बाद मतलब बेचना कैसे है, आपको किस पद्धति पे बेचना है, ये आप पे डिपेंड करना है कि आप उसमें मार्जिन कितना कमाना चाहते हैं। अगर आपको टेंशन नहीं लेना है, सीधा साधा बेच के ख़त्म करना है, तो आप बस इन होलसेलर वाला को बोल दीजिए, आपको फार्म से उठा के ले जाएगा अंडा, क्योंकि उस वो नौ रुपये में ख़रीदेगा, पंद्रह चौदह बारह में बेचेगा, तो उसको प्रॉफिट तो आपसे भी ज़्यादा है उसका। आप अंडा का जो उत्पादन कर रहे हैं तो आपको कितना प्रॉफिट हो रहा है, मतलब आठ रुपये में आप, मतलब अगर आठ रुपये में बेच रहे हैं तो आपको तो चार रुपये कॉस्टिंग है, तो चार रुपये बच रहा है। और उसका वो डबल में बेच रहा है, जैसा जिस हिसाब से उन लोगों ने काम करता है। तो दोस्तों ऐसा नहीं करना है, मतलब आप लोगों को भी संभल के काम करना है। जितना हो सकेगा अपने अंडों का खुद से मार्केटिंग करना है, ज़्यादा जगह करना है, एक जगह पे डिपेंड नहीं, क्योंकि आप जैसे अभी जैसे ये बर्ड फ्लू आया तो इन लोग का नया नाटक, अरे यार अभी तो मार्केट में डिमांड नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, बहुत कुछ सुनने को मिलेगा आपको फार्मिंग सेक्टर में। किसानों को बहुत तरह का तकलीफ़ है, ये सब जब फार्मिंग कीजिएगा तो समझ में आएगा। तो ये सब से एक कदम और बढ़ के रहना है। फ्रिज है अपने पास, फ्रीजर है, इतना मेहनत करके इतना बड़ा फार्म तैयार किए हैं, इतना मेहनत करके अंडे तैयार कर रहे हैं, तो एक फ्रिज भी लेने लेने का क्षमता है, तो एक फ्रिज रखेंगे, बड़ा सा फ्रीजर रखेंगे, स्टॉक रखेंगे माल। आज मार्केट में माल का रेट कम हुआ, आज नहीं बेचेंगे, कल बेचेंगे। हाँ, तो यही सब बात है दोस्तों। और मार्केटिंग में अभी बहुत कुछ सीखना, मार्केट में जाइएगा तब पता चलेगा, क्योंकि महान महान आदमी बैठे हुए हैं मार्केट में आपको लूटने के लिए, ठीक ना। आपको वो लूट पाते हैं, ये डिपेंड करता है आप कितने बड़े माहिर हैं मार्केटिंग में। तो किसानों को मार्केटिंग सीखना पड़ता है, क्योंकि अभी जैसे कि किसी आप होलसेलर या फिर किसी भी आप पास जाइएगा अपना प्रोडक्ट लेके, तो वो आप आपके प्रोडक्ट का खामी पहले निकालेगा कि अरे ये ऐसा है वैसा है, वाइट है अंडा तो ग्रीन नहीं दिखता है तो छोटा दिखता है, मतलब बहुत तरह का बात आपको सुनने को मिलेगा। तो आप क्योंकि बेचने गए हैं ना उसके पास, तो सुनने को मिलेगा। तो कोशिश कीजिए कि अपने प्रोडक्ट का जाइए लेके उसके पास दिखाइए कि देखिए मेरे पास ऐसा प्रोडक्ट है। कोशिश मत कीजिए कि हम आपको बेचने आए हैं, उसको बताइए कि मेरे पास ये प्रोडक्ट है, आपको चाहिएगा तो मेरा नंबर ये है, इसमें फ़ोन कीजिएगा, माल पहुंच जाएगा। और जो रेट हम बोलेंगे वो रेट आपको देना पड़ेगा, अगर पोसाए पड़ेगा तो आप मान लीजिएगा। ये बात बोलना है आपको, ना कि बोलिएगा जाके कि भैया अंडा लेते हैं क्या, हम अंडा बेचते हैं, तो तो अंडा के साथ साथ आपको भी वो खरीद लेगा। तो <laughs> दोस्तों अगर मेरा बात बुरा लग रहा तो सॉरी, लेकिन एक्चुअली मार्केट में ऐसा हो रहा है और ऐसा होता है, क्योंकि मैं खुद एक रिटेलर हूँ, मैं खुद जानता हूँ कि जो आपके पास बेचने आते हैं उसके साथ कैसा ट्रीट होता है, और जो आप ख़रीदते हैं, आप आप जिसको बेचते हैं उसके साथ कैसा ट्रीट होता है। तो दोस्तों आप बात को समझ रहे हैं तो ठीक है। मैं मेरा कहने का मतलब है मार्केटिंग को अपने तरीक़ा से कैसे कीजिएगा, ऐसे ही ना कि अगर आप अपने सामान का जो रेट है आप अपने से लगाइए तो वो कैसे होगा, जब आपके पास डिमांड ज़्यादा होगा। तो डिमांड बढ़ाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, तो डिमांड बढ़ाने के लिए हमको करना पड़ेगा अपने सामान को पचहत्तर जगह जाके दिखाने का, ठीक है। पहले कि भैया मेरे पास ये है, भैया मेरे पास है, आपको चाहिए तो बोलिएगा, आपको चाहिएगा तो बोलिएगा। फिर आपके पास देखिए कॉल आते हैं, फिर आप आएंगे, हंड्रेड परसेंट कॉल आएंगे, क्योंकि हमारे यहाँ पे अभी डक के एग्स की मार्केट बहुत अच्छी हो रही है धीरे धीरे, और हर एरिया में मार्केटिंग इसका बढ़ता जा रहा है। तो दोस्तों मेरे पास भी वैसा ही होता है कि हम जाके बताते हैं, फिर उन लोग ऑर्डर देते हैं, फिर हम माल को पहुंचाते हैं। तो ये इसमें आपको रेट का झमेला नहीं होगा और अपने हिसाब से आप रेट लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, तो आप भी ठगाइएगा नहीं इन होलसेलर के हिसाब, होलसेल विक्रेता के चंगुल में आके। तो दोस्तों इस वीडियो में यही था। अगर मेरी ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, और इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।